पाकिस्तान, सुबह बखेर पाकिस्तान क्या हाल चाल है आपका उमीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, प्यारों के साथ होंगे और एक नहीं खुशकावार सुबह का आगास कर चके होंगे, हर मंडे मैं होती हूँ आप लगों के साथ, और कोशिश करती हूँ आपके मंडे को फंडे में चेंज करने की, लेकिन फंडे में हम लोग थोड़ा सा एड कर लेते हैं, मुझे कुछ गेम्स डिफरेंट कर लेते है आज तो बहुत ही मज़े का जो है, वो बैंड भी होगा हमारे साथ, कह सकते हूँ कि बहुत ही जबर जस्ता हम कुछ गाने भी उनके साथ सुनेंगे, और इसके इलावा कुछ चीजे ऐसी होती है, जिनको डिसकस करना लाइफ में बहुत जरूरी होता है, आज कल कि अगर मैं बात करूँ कि यह जो सिच्वेशन अभी आप कह सकते हैं कि 8-8-7 से जो हम पर हावी है, कौवड जो कि नहीं जा रहा और अभी वेक्सिनेशन प्रोसेजर जो है, वो स्टार्ट है, लेकिन हम लोग घरों में स्ट्रक हो गए रहा है चुके हैं, इफ I am an office girl, अगर मैं office आ रह सकते हैं, आगर उनको हम नोट करें, तो हर दूसरे दिन कोई ना कोई पैन, अगर मैं अपनी घर में अपनी मदर की बात कर लूँ, मैं अपने फादर की बात कर लूँ, मैं अपनी ग्रेंड मा की बात कर लूँ, आपकी फैमिली में भी होंगे, तो यह छोटे-छोटे से दर जिसे कहते हैं कि वो होते हैं कभी कमर का दर्द, कभी बाजू का दर्द, कभी जॉइंट्स पेन, आप कह सकते हैं साभी कमजोरी, ये वो तमाम चीज़े हैं जिनको टैकल करना बहुत जुरूर है, क्योंकि अगर आप वक्त पे इन चीज़ों को ठीक नहीं करते, तो वक्त कर रहे हैं इसको मतलब समझ भी रहे हैं और लोग जा भी रहे हैं क्योंकि जहां तक मेरा एक्सपेरियंस है, कुछ टाइम जब एक था, जब एक इंटरन्शिप के लिए हम लोग भी एक हॉस्पिचल में गे तो वहां पर हम लोग ने देखा कि इनकी प्रॉपर ट्रेनिंग प्रॉपर जोड़ एक बैच यह उन्याच ने जब एक हम वापिस आच होके अपने स्टोडियो में और हमें जोईन किया है एक बैंड ने वह बिसिकलिए तीन फ्रेंड्ड्स हैं कहां उनका मीट-प हुआ कैसे प्लैन हुआ कि हमने बैंड बनाना है और साथ ने परफिज़ कर आपके सभाएं कोई भी काम भेरें कुछ नहीं बल्के जो काम आप लोग आप कर रहे होते हैं आपका टीम वर को дос hơn बहुत सरह लोग आप से रिलेट कर रहे होते हैं अब आपके를 आपकेरें आप लोग किसी भी अवरन कर नहीं पर किसी फंक्षन पर कहीं नगी मुलागात होती है और वहीं पे एक पूरी टीम बन जाती है जब आपके माइंड, आपका काम, आपकी सोच जब मिल रहे होते हैं तो वो एक टीम जनरेट हो जाती है और फिर वो टीम कैसे आगे तक आती है और सेम इनकी भी यही स्टोरी है क्योंकि थोड़ा बहुत अब इतना टाइम इता ब्रेक में लेकिन थोड़ा बहुत इनके बारे में जानने की कोशिश की है लेकि मजीद हम जानेगे और हमारे वो यूद जो इस तरफ आना चाहती है उनके बारे में क्या कहना चाहिए कि इस वक्त क्या एक्सपोजर है यहां पे सिंगिंग का और है कैसे यह लोग अपने काम को तरतीब देते हैं और किस तरह से कर रहे है क्योंकि थोड़ी से डिफिकल्ट हर दफा मैं भी बात करती हूं कि है आप गैदरिंग नहीं कर सकते आपके इविंट्स नहीं हो रहे आपकी प्रैक्टिस नहीं हो रही तो जिन में भी इस तरह का को बैंड बना लिया और कैसी इनकी परफॉर्मेंस है कैसा ये काम करते हैं और कैसी आवाज है ये तो भी जब गाएंगे तो पता चलेगा सबसे पहले मुझे ज्वाइन किया है माहत शेख ने असलाम लेकुम माहत कैसे हैं खेरियत से हैं गुड मॉर्निंग होगी सुबा अशूस हो गे थी मुस्तफा कॉन से हैं प्योंकि नाम लिखे हैं नाम लिखे हैं पता नी चला होगी सुबा मॉर्निंग परसे हैं यहां वो कि ते दिक्का स्टार्ट वाले के को तिक्टे देडे क्यो ठाएं सुबाट जाते हैं एक्सराइस बगारा टॉक्टर सा भी है ना अलेकुम शहरोज अलेकुम शहरोज को तो लगता है इस चील नीन आईविया नहीं बस हम कोशिश कर रहे हैं जागने कि राद को आप सौई थे रात को सो गयते बारा एंग बज़े नीग तो नॉर्मल रूटीन है पर तो तो असे बुचित हम लोग 8 बचे ऑफिस के अंदर होते हैं अच्छा महात मैं आप से स्टार्ट करूंगी थोड़ा सा मुझे अपने क्या बैंड नेम है कभी सोचा है या भी बैंड नेम देना है कितना टाइम हो गया कैसे स्टार्ट लिए स्टार्ट सब ऐसे हुआ के मेरा सिंगिंग में इंटरेस्ट इवेलब वह वन आ वस इन क्लास वाइव जब आतिफ असलम का पहला आया जल परी और समें जो आदद था इस गाना जो आज तक वन पॉपिलर सॉंग में साथ है तो उसको सुना उसके बाद उसी इल्मम का इक और गाना भीगी भीगी आदे आया तो वो दो गाने मेरी इंस्पिरेशन बने जो जिस ने कि मुझे फील हुआ के लाइक हाव सम्थिंग में कर सकता हूं अच्छा अतिफ असलम आपके इंस्पिरेशन है उनको देखा सुना और उनकी वजय से मेरा शॉक पेदा हूँ और मैंने श्कूल लाइफ में गाना स्टार्ट कर दिया हा स्कूल में गाया कॉलिज में भी गाय और अभी भी गार है अच्छा पेरेंट्स का पता क्या होता है जब बेटे से ना बड़ी आपको होप होती है अमा अबबा को बड़ी तवकवात होती है कि मेरा बेटा तो कैप्टेन बनेगा लेटिनेंट बनेगा और एट दी एंड ग्राजुशन करने के बाद कैसी बैंड बनाना है तो घरवालों ने भी बैंड बजाई है और उन्होंने कहा कि शौक है तो के फाइन आप लोग करेंगे ना ना मेरे अमा बाल हमदलिल्ला शुरू से बहुत सपोर्टिव है बहुत सपोर्टिव है कभी उन्होंने किसी चीज से मुझे रोका नहीं मतलब वो अगर म अगर में जाए मेरे इस से बहुत सपोर्टिव होंगे अगर मैं चीक है आप लोगों के कोई ऐसी स्टोरी मुस्तफा मुस्तफा को तो है मुझे लग रहा है किसी नमार के भीता है यहां पर अजब रदस्ती के उड़ जाओ जाओ मतलब कोई इस तरह की रोक टोक नहीं है कि नहीं करना या स्टडी कम्ट्रीट कर लो कि जॉब कर लो इसको पार टाइम लेकिता होते हैं कि वो कुछ ऐसी अर्ड करें जिससे कुछ कम बैक भी मिले जाओं जाओं लुग भी मिलें एक वो पैसों के लिए नहीं है वो मतलब फ्रीवेल है तो अगर आप वो सोच के साथ अपलाई करते हो तो आपका आपका आप अच्छ प्रकूल और शैरोस आपके नहीं आए ऐसी तो कोई रिकावट नहीं थी क्योंगे बेसिकली जो उनके ह होपस हैं कि हम पुरे कर रहे हैं तो भुब कहते हैं कि बस जो आप लोग कर रहे हैं तो आप स्थ नृब ऍदिय्यमbody में चैं जी बहुत अच्छे आप हैं यह लूइह नॉनॉमल इस नॉad आजंब ऐसे र Prime reservoir It is a Retремon LED अट फिर फैर भ nervous ukasak पानी, जल्ए पहले कि 들 हिरका नहीं है। किस टाइब काले माझा शनते है वाय में अवकुर साब्たे है । तो यू कें दू मैं जिए टिए चिट चिट कर लग था थे निए भी आप लोगों की प्राम फ्यू सेकंड एक अच्छा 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 आप मुझे बताए जब तक इनका वो चल रहा है सारा हम लोग बात कर रहे थे जिए भी आपको देख रहे तो आप क्या देख रहे तो आप क्या हैं किस इनको ट्रेम अफ़न बेसिकली मैं एक सेंपल पॉस्चर के बारे में बता हूँ पॉस्चर जो है वो इसका मतलब है के तवे हाओ यू केरी और बॉड़ी मतलब जिस तरह आपकी बॉड़ी है अल्दाल ने जिस तरह बनाई है उसी तरह आप लेके चलते हो ठीक है जो नॉर्मल इनसान को होना चाहिए तो आजकल के बच्चे जो है या ज़्यादातर हर कोई बड़े भी आजकल गैजट यूज जादा हो गया मेडिया सोचल मेडिया और ये चीज़ बहुत जादा यूज हम टीवी देखते हैं ज्यादातर देखते हैं और स्कूल भी बनने आजकल तो जितने भी पैरेंट्स देख रहे हैं मैं उनको ये बताना चाहूंगा कि अगर गर में बहुत ज्यादा बच्चे गर गैजट यूज करें तो उनके लिए पिर एक स्पेसिफिक टाइम एक सरसाइस का भी रखें ताकि उनकी एक्टिविटी हो पॉस्चेर अगर वो हर टाइम इसी तरह रहेंगे तो पिर वो उनके स्लाउच पॉस्चेर बन जाते है राँड़ राउंड सोल्डर हो जाते है तो इस लिए हम उसके प्रॉपर एक ogrसाईस से उसके लिए प्रॉपर आपने नॉर्मल पोजिशन में रहें और अफने नॉर्मल पॉस्चेर को मैंछें एक हैं चले दूर्ट दूर्ट से कोई आए कही छुपके से वो दिल में समा जाए साजना दूर्ट सूरज की किरनों से बनता है चहरा तुमारा एक यही चहरा है मेरा जीवन सहारा आखे तेरी मेरी नदिया पल के किनारा लाखों दुखों में अकेला है मेरा ये दिल बेचारा दूर्ट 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 आखे तूर्ट आखे तूर्ट आखे तूर्ट लेकिन जादा सुनने का क्या शौक है मैं पता नहीं बच्पन से ही क्यों मैं बहुत स्लो गाने सुनता हूं मतलब बहुत डिप्रेसिंग गाने सुनता हूं मेरी परसनल जो मैं जॉनरा मुझे पसंद है आखे वह स्लो सूधिंग सॉंग जो स्लो पेस पर चलते हैं एक ठेरिप्यूटिक एक फील आए मुझे उस तरह की गाने पसंद है शोर शरावा मुझे निए पसंद देता हूं अगर हम यूस की बात करने तो उनको तो ऐसे गाने पसंद है बेस अच्छी होनी चाहिए जिसमें पॉप और रॉक टाइप के वो जादा वो तो आप लोगों की क्या च्वाइस है मैं तो हर तरह सुनता हूं हर तरह सुनता हूं लेकि हम फोकस अपना जाए तक पाकिस्तानी कॉंटेंट की उपर करते हैं यह मंखे गापस पाकिस्तान से नहीं हुआ ओपे हैं पाकिस्तान नहीं खब्सक्राइए पैट नहीं हो थो जिता थो आपंधा हुआ है कुछ हम एप्राने गाने पुराने श्वर्क ऑने सिंकर्स का हम लोग लाजमी रिइस करेंगे जो लेजंडरी आर्टिस्ट है हमारे पाकिस्तान के थैंक यू सो मच दोक्टर साब आने के लिए टाइम देने के लिए और उमीद करते हैं कि ये कुछ चीजें जो कुछ बाते जो हमने सुनी हमें कहीं न की कुछ सीखने करने का मोका मिलाओगा वक्त एक छोटी सी ब्रेक का ब्रेक पर चलता हैं फिर वापिस आते हैं कहीं मत जाएगा वापिस आते हैं अपने स्टोडियो में और पर्ली डॉक्र साफ ते हमारे पास जिनसे हम बात कर रहे थे फिजिकल फिटनेस के बारे में फिजिकल थारपी के बारे में क्योंकि वो चीजे कुछ ऐसे होते हैं कि जानना बहुत जरूरी होता है लेकिन थोड़ा से इज्वायमेंट के रिए बैंड भी हमारे साथ हैं जिनसे हम गवशब भी कर रहे हैं जिनसे हम्योजिक भी सुन रहे हैं अभी वो लोग हमारे साथ है पहले हम एक ट्रैक्ट सुन लें उसके बाद पर आजज़ यूजिक का तड़का हो तो वो जादा सिलसले दोड़के जड़ी है इक ही बोड़के बसे की बसे बीते दिनों की बबाते क्या धर्मद इजनली आज़ना में जटू रहे हैं इस नंका यह से नहीं है यह किसे यह बाद हो गया चार दिन की जिन्दगाने अरपल एक नहीं कहाने क्या खामें क्या बन गया क्या हुआ जो लारी छूटी जीवन की गाड़ी लूटी खौब है तो मुझको ना जगा जिन्दगी एक पल में साली यू बलट गई हमारी जूट है तो मुझको ना जगा हूँ हूँ तरो दो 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 एक ऐशास है कभी सोचाना था, मैं जलता रहा, मैं जलता रहा अंधेरों में भी एक रोशनी थी, उस रोशनी में दिल जलता रहा तो दिल मेरा रोए तो क्या, वक्त एरादों को तोड़े तो क्या मंजल को अपनी पाएंगे हम, वक्त को अपना बनाएंगे हम हुचा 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 ह सब्सक्राइब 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 एक आर्टिस को किस क्राइटिया पे लेना चाहिए मतलब बहुत ऐसे लोग हैं जो रेकिनिशन इतनी डिजर्वनी करते जिन उनको मिल जाती है थोड़ा है बुरा सीन है मतलब आपको उस तरह आपको नहीं मिलती है आपको अपने एफट से ही अपने हाडवर के थुरू आपको वो मिल सकता है जो आप पाना चाहते हो जो ट्रू आर्ट है वो पाकिस्तान में लेकिन वो मतलब किसी साना सामने नहीं आप अचाब कितने क्या लगता है ये अगर बात करते ह।inkyज़ तो मस्ताब कितने गोस आपको अच्एवक है क्शीव कर चुके हैं और ऐसे कौनिश ये जो अब घ्uss को अबड़ना पाकि है और प्रक्वेशन की आफीनिश्य बेड़विस्टिज़ से लिग होती है इक इस पर जानिज होती है पर प्रेशेशन चाहिए होती है, सबस्दा जो एक चीज बूश्ट करती है। उसको तो मुझे बदा चल गया, उनको तो आतीफ असलम है, जिंसन, इंस्पाइरेशन ली और वो सारी चीज़े, आपके इंस्पाइरेशन कौन है? मेरी इंस्पाइरेशन वेसलि कोई इना बड़ा आर्टस नहीं था, मेरा अपने ही एक दोस्त है, वो अब तो खेर इस फील्ड से चला गया है, लेकिन पहले वो करता था तो मेरी क्लास पहलो तो मैं उसको देख देख के काफी मेरे माइंड में भी यह चीज़ आई, फिर मेरे पूरे पाकिस्तान में कोई देख को मस्तफा सुनता है, क्योंकि पता है क्या थोड़ा से यह कि हमारे हाना, पॉप, प्रोग और वो पुराने जमाने में कवाली और वो चीज़ें, और इस अंग्लिश मुजिकर सुनते हैं, बहुत सारे हमारी हूज है, बड़ा इंटरस ले के लिए, अला ताल आप लोगों को बहुत कामयाब करें, और आगे इंशाला आने वाली लाइफ में और आने वाली टाइम में एक बहुत बड़े बैंड की हैसी, उससे आप लोग बहुत सारे कॉंसर्ट्स में, गारी और में में काऊंगी हाँ, यह यह बैंड मेरे प्रोग मैं वही कहूंगे कॉवट की सिच्वेशन है, यह जो आप कहा सकते हैं, टूरिजम स्टार्ट हो चुका है, यह प्लेसे डिफरेंट ओपन हो चुकी है, लेकिन अपनी बहुत क्यार करनी है, एहतियात के साथ जाना है, ट्रावल करना है, एसोपीस का खयाल रखना है, और प्लेसियात know दो च्तू करना है, यह जो आपको है प्लेसे डि ed Except B